नमस्कार, सभी को मेरा नमन अक्षत रित्या जो है 2024 में 10 मई को है अक्षत रित्या तीसरा दिन होता है वैशाख मंत का यह मंत जो है, यह महीना जो है बहुत ही पवित्र माला जाता है और इस दिन जो है, बहुत सारे अनुष्ठान किये जाते है एक बहुत ही शुब महुरत माना जाता है यह एक ऐसा महुरत माना जाता है जिस दिन कुछ भी किया जा सकता है बिना कोई महुरत देखे, बिना किसी उसके आप जो है, इस दिन कोई भी ऐसा काम कर सकते है जो जिसको हम पॉजिटिव काम बोलते हैं जैसे मांगली कारे बोलते हैं जिनको विवा है घर की नीव रखनी है अपने को बड़ा काम शुरू करना है तो अक्षित रित्य का समय बहुत ही जो शुब माना जाता है इस दिन जो है पहला हिस्सा जो देन का है वो दानपुन में व्यतीत किया जाता है और दूसरा हिस्सा जो है उसमें कुछ खरिदारी की जाती है जो सुबह का पहला हिस्सा है तक्रीमन समझें बारा मज़े तक इसमें जो है दानपुन अनिवारे हैं क्योंकि हिंदू शास्त्रों में ऐसा माना जाता है कि जो ग्यक्ति अपने हाथ से देता है अपनी संपती अपनी चीज अपना जो वैल्यूबल है जो दूसरी की साहिता के लिए देता है उसको उसका जो कर्मों का फल है वो कई जनम तक मिलता रहता है तो इस समय पे जो है जो बारा मज़े से पहले का समय है आपको किसी ना किसी पॉजिटिव काम में अपना धन जो है वो लगाना चाहिए आप कुछ ऐसे लोगों की help कर सकते हैं जो कि genuinely साहता चाहते हैं जिनको साहता की अविशक्ता है सर दान के लिए दान नहीं कोई ऐसी जगा पर दान जहां से वो दान जो है कुछ किसी को बड़ा लाब दे किसी को support करें विद्या दान कर सकते हैं आप जो है किसी व्यक्ति की education को sponsor कर सकते हैं उसकी higher education को sponsor कर सकते हैं उसके जो है education के लिए अगर कुछ धन जाए तो वो दे सकते हैं किसी school college में जो है जाके donation दे सकते हैं कि ये जो व्यक्ति है जिसको कि पढ़ना चाहता है लेकिन धन के अभाव में नहीं पढ़ पारा उसे support करने के लिए ये आप वजीफा दें ये scholarship दें इस तरह का दान कर सकते और दूसरे हिस्से में जो बारा मजे के बाद आता है उसमें आपको धन संपती जो है वो खरीदनी बहुत शुब होती है ऐसा माना जाता है कि इस समय में आपने जो धन संपती खरीदी वो आपके साथ कई जन्म तक चलेगी तो व्यक्ति जो इस समय धन संपती खरीदता है इसलिए से अक्षे बोला जाता है, अक्षे मतलब जिसका विनाश ना हो सके, जो खतम ना हो सके, तो ये जो इस समय पे धन संपती खरीदी जाती है, इसका विनाश नहीं होता, तो इसलिए इसको बहुत शुब बाना जाता है इस दिन पर, सोना खरीदना, चांदी खरीदना, आभुशन खरीदना, रतन जुषरात खरीदना, इसमें सबसे ज्यादा जो शुब होता है, वो जिसे संस्कृ स्कृत में रूपा बोलते हैं, बंगला में रूपा बोलते हैं जिसको, जिससे की रुपया शब्दाया, चांडी जिसे हम लोग सहरधारन bahशा में बोलते हैं, चा रत्न खरीदने चाहिए अपने पहनने के लिए रत्नों का और चांदी का इस दिन जो है विशीश महत्व है तो इन दोनों चीजों को खरीदे जाना चाहिए और अगर धन का अभाव है तो सिर्फ जौन भी खरीद सकते और जौन को अपने थोड़ा सा मुठी भर जौन लेके उसको अपनी पूजा मिठाली में रखके उससे जो है लक्षमी जी का पूजन करें उससे जो है लक्षमी तब भी आएंगी आपसे प्रसंद रहेंगी इसलिए ये एक बहुत ही शुब दिन है इसको आप पूरे रीती रिवाज के अनुसार अच्छे से इसका जो है वो पालन करें तो ये आपको धन, संप्रती, वैभव सभी कुछ देगा ऐसा हमारा प्राचीन गरंत जो है वो बताते हैं तो प्रयास करिए जरूर आपको लाब में देगा